हेलो दोस्तों, नौलिज सपोर्ट चैनल पर आपका स्वागत है आज का चैप्टर है सेल्स रिटर्ण से सम्मंदित सेल्स रिटर्ण अकाउंट कब बनाया जाता है और इससे सम्मंदित ट्रांजेक्शन कौन से वाउचर में किये जाते है इसके बारे में हम आज की क्लास में बात करेंगी यदि किसी पार्टी को माल बेचा जाता है और वो पार्टी किसी कारणवश हमें इत माल वापस कर देती है तो उसके लिए सेल्स रिटर्ण अकाउंट बनाया जाता है और इससे संबंदी ट्रांजेक्शन को क्रेडिट नोट में दिखाया जाता है यानि कि जब भी हमें सेल्स रिटर्ण से संबंदी ट्रांजेक्शन करनी हो उन सभी ट्रांजेक्शन को क्रेडिट नोट में दिखाया जाता है यहां पर पहले से एक company खुली हुई है इस company में हम sales और sales return से सम्मंदिर transaction करेंगे सबसे पहले हमें इसके लिए कुछ options को yes और no करना होगा इसके लिए F11 feature में जाएंगे F11 shortcut की प्रेस करेंगे accounting features में जाएंगे यहां पर allow invoicing, enter purchase in invoice format use debit credit notes को तो yes करना ही है साथ में use invoice mode for credit notes इसे भी yes करना है क्योंकि आज का transaction हमें credit notes में ही करना है use invoice mode for debit notes इस option को भी yes करना है control AC से accept कर लेंगे इसके बाद laser create करेंगे laser create करने के लिए account information में जाएंगे laser create sales account sales account का ग्रुप sales account होगा inventory values are affected को yes करेंगे दूसरा laser हम create करेंगे sales return account के नाम की sales return sales से सम्मंदित account है इसलिए इसका ग्रुप sales account होगा इस option को भी inventory values are affected को भी यहां पर yes किया जाएगा इसके बाद हम जिस पार्टी को माल बेचेंगे उसका laser create करते हैं a b c d book store यह हमारा sunry adapter है इसका ग्रुप sunry adapter होगा कंट्रोल एसी इस laser को accept कर लिए एसके बटन का यूज़ करते हुए बाहर जाएंगे लेजर create करने के बाद हम accounting voucher पर आते हैं सबसे पहले हम डेट चेंज करेंगे f2 की प्रेस करेंगे तीन अप्रेल 2008 इस डेट को accept कर लेंगे enter प्रेस करके sales voucher में entry करने के लिए sales voucher की shortcut की f8 प्रेस करेंगे इस पार्टी को माल बीचा गया है उस पार्टी को select करेंगे यह भी cd book stall को माल बीचा है enter प्रेस करके इसे accept करेंगे sales लेजर में sales account आएगा name of item stock item का name यहाँ पर डालेंगे simple excel book हमने sale की गया 10 quantity sale की है 200 रुपे पर quantity के हिसाब से 2000 रुपे का माल बीचा है एंटर प्रेस करके इस transaction को accept करेंगे इसके बाद 3 अप्रेल को यह माल बेचने पर 5 अप्रेल को किसी कारणवश उस पार्टी ने हमें यह माल वापस कर दिया इसलिए इस transaction को हम credit note में करेंगे क्योंकि यह sales return से संबंदित transaction है और sales return से संबंदित सभी transaction को credit note में किया जाता है credit note के लिए ctrl plus f8 shortcut की प्रेस करेंगे या फिर monitor की screen पर credit note बटन पर mouse से click करेंगे f2 की प्रेस करके date change करेंगे 5 अप्रेल को माल लोटाया गया है इसलिए 5 अप्रेल को इसका transaction होगा date change करने के बाद enter प्रेस करके इसे accept करेंगे parties account name ABCD book stall से फ्क्माल वापस आया है parties account name में इसका नाम डालेंगे enter प्रेस करके इसे accept कर लेंगे यहाँ पर sales laser में sales return account आएगा stock item ने 10 quantity हमने बेची थी उसमें से 5 quantity वापस कर लेंगे rate वही रहेगी जो हमने sale करते समय डाली थी enter प्रेस करके इसे accept कर लेंगे इस तरह से हम sales return से सम्मंदित सभी transactions तो कर सकते हैं credit note में वह भी invoice mode लेंगे accept बटन का यूज करते ही बाहर जाएंगे यहाँ पर हम इसका balance भी चेक कर सकते हैं balance चेक करने के लिए display बटन पर जाए इसके बाद account books इसके बाद laser यहाँ पर ABCD book stall की नाम से जो laser बना हुआ है उसे सलेक्टर की उपन दो है और tap one shortcut की प्रेस करके हम इसे डीटेल में भी देख सकते हैं यहाँ पर दो ट्रांजेक्शन दिखा रखी है ABCD book stall से समदिर sales account और sales return account एक ट्रांजेक्शन को यहाँ पर sales voucher में किया गया है और दूसरे को credit note में किया गया है दो हजार का माल बेचा एक हजार का वापस आ गया closing balance बचा एक हजार रुपए इस party से हमें एक हजार रुपए ही लेने हैं क्योंकि एक हजार रुपए का माल उन्हें वापस कर दिया है ascap button का यूज़ करते हुए यहां से बाहर जाए इसके बाद हम इसे stock summary में जाकर भी देख सकते हैं stock summary open करें यहां पर enter press करें इन transaction को हमने अप्रेल में किया है इसलिए अप्रेल के मन को select करके enter press करेंगी अप्रेल में जो भी transaction हमने किये है वे सभी transaction यहां पर show हो जाएंगी हमने तीन और पांच तारिक को दो transaction किये है outwards में 10 गोस 2000 रुपए के बता रखे है और पांच return आये है 1000 रुपए इस तरह से हम stock summary में जाकर इसका पूरा balance चेक कर सकती है escape button का use करती है यह बाहर जाएंगी आज की class यही sum up होती है प्रॉक्त आज सुझे जाएar के घिक्पर स्कुर से के असन अच्टक्याद आ कैस्टम्रस पांच को का वे खांगी झाल झाल